पति पत्नी दोनों बैठकर कैसे सत्ता का संचालन करते हैं, जग जाहिर है, छुपा हुआ नहीं है। और इतना भावड़ा बयान देने के बावजूद भी irfan ansari पर कोई कार्रवाई नहीं करना, ऊपर से उस बड़े बड़े नेता उसके पक्ष में खड़ा हो रहे हैं कांग्रेस के, ये अशोभनीय है। जो भी केंद्र के अधिकारी हैं, विभिन्न एजेंसियों के अधिकारी हैं, निष्पक्ष भाव से काम कर रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी कुछ करे न करे, इस बयान पर जो irfan ansari ने बोला है, यहाँ की जनता उससे दो दो हाथ करने के मूड में है। नारी शक्ति दो कदम आगे बढ़ के सबक सिखा देगी। irfan ansari समझते क्या हैं? जिस तरीके से एक मातृशक्ति का, एक नारी शक्ति का अपमान किया है उन्होंने, और खासकर यहाँ की माटी के लाल स्वर्गीय दुर्गा सोरेन जी की वो धर्म पत्नी थी, ऐसा बेतुका बयान देना, बोलना।
नमस्कार, जोहार। आप GN BHARAT देख रहे हैं। हम आपको बता दें कि झारखंड में चुनावी माहौल है और इस माहौल में जो है आरोप प्रत्यारोप का दौर जो है लगातार जारी है। BJP कांग्रेस पर आरोप लगा रही है तो कांग्रेस BJP पे आरोप लगा रही है, वही JMM जो है BJP पे आरोप लगा रही है। यानी जो गठबंधन जो है एनडीए और इंडिया में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। तो इस वक्त जो है हमारे साथ बातचीत करने के लिए भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता अविनेश कुमार जी हैं। अविनेश जी, ये बताइए कि जिस तरह से आरोप जो लग रहा है, झारखंड मुक्ति मोर्चा ने आरोप लगाया है कि चुनाव को प्रभावित करने के लिए जो है कहीं ना कहीं बड़े अधिकारी यहाँ शामिल है और जो झारखंड के मुख्यमंत्री है उनके निर्वाचन क्षेत्र को मतलब कहीं ना कहीं प्रभावित किया जा रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए, ये <clears throat> सरासर झारखंड मुक्ति मोर्चा के इस आरोप को सिरे से मैं खारिज करता हूँ। आज झारखंड मुक्ति मोर्चा या पूरा महागठबंधन ये मानसिक रूप से लकवाग्रस्त हो चुकी है। जब भी कोई संगठन और उसके नेता जब मानसिक दिवालियापन के शिकार हो जाते हैं, लकवाग्रस्त हो जाते हैं, तो यही स्थिति होती है। इसी प्रकार के बेतुके बेबुनियाद आरोप गढ़कर वो लगाते हैं। भारतीय जनता पार्टी सूचिता की राजनीति करती है। आज इस देश में आप देख सकते हैं लगातार जो हमारा जनाधार बढ़ा है, तो इसलिए बढ़ा है कि लोकतांत्रिक मूल्यों का संरक्षण हम लोगों ने किया है। लोकतांत्रिक तरीके से हम राजनीति करते आ रहे हैं, कोई डपोर संखी राजनीति हम लोगों ने नहीं किया है। आज झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास कौन सा सिद्धांत है, बताए तो सही। पति पत्नी दोनों बैठकर कैसे सत्ता का संचालन करते हैं, जग जाहिर है, छुपा हुआ नहीं है। तो इस आरोप में कोई दम नहीं है। जो भी केंद्र के अधिकारी हैं, विभिन्न एजेंसियों के अधिकारी हैं, निष्पक्ष भाव से काम कर रहे हैं।
अच्छा, BJP का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी जनता के बीच नहीं जाके निर्दलीय प्रत्याशियों के घर जाकर जो है दबाव बनाकर पार्टी में शामिल कराती है।
नहीं नहीं, इस आरोप को भी मैं सिरे से खारिज करता हूं। भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में देश की सबसे बड़ी मास ऑर्गेनाइजेशन है।
हम, हमारा अपना कैडर एक कार्यकर्ता आधारित संगठन होने के नाते और जनता का भरपूर समर्थन होने के नाते हमारा जनाधार लगातार बढ़ रहा है। तब तो आज हम सभी दल से आगे हैं। आप देख लीजिए उन्नीस सौ बावन से लेकर अब तक कैसे हम बढ़ते आ रहे हैं। तो ये फ्रस्ट्रेशन में, ये इनके मानसिक दिवालियापन का ही उस स्थिति में ये सब बयानबाजी विपक्ष कर रहा है, कोई दम ही नहीं है इसमें।
अच्छा, लगातार ये BJP को छोड़ने का सिलसिला जारी है। देखा जाए तो louis marandi ऐसे बड़े नेता जो है आ, वो पार्टी छोड़ दी है और पा JMM जो है उनको टिकट भी दे दिए है। तो क्या कहेंगे जिस तरह से ये बागी तेवर जो अपना लिए हैं? क्या
देखिए, राजनीति में ये सब क्रियाकलाप स्वाभाविक चलता रहता है, लेकिन louis marandi जी को पार्टी ने वह सब कुछ दिया है जो एक कार्यकर्ता को मिलना चाहिए। आज कई ऐसे कार्यकर्ता हमारे यहाँ जिनको कुछ भी नहीं मिला है, कोई 26 साल से, कोई 36 साल से, मैंने देखा 46 साल से, कोई 56 साल से काम कर रहा है, निस्वार्थ भाव से काम कर रहा है। विचारधारा, आइडियोलॉजी से जुड़कर जो काम करते हैं वो कार्यकर्ता आज भी अडिग हैं। लेकिन अब किन परिस्थितियों में उन्होंने पार्टी ऐसा डिसीजन लिया? अरे पार्टी तो किसी एक को ही टिकट देगी, लगातार उनको कई वर्षों से पार्टी ने मौका दिया है, एक बार की तो बात है नहीं।
irfan ansari का जो बयान जिस तरह से आया सीता सोरेन पर, उस पर क्या कहेंगे? जिस तरह से शिवराज सिंह चौहान ने भी कहा है कि ये बयान जो है शर्मनाक है, क्या BJP इसको लेकर कुछ बड़ा विरोध प्रदर्शन करने वाली है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी कुछ करे न करे, इस बयान पर जो irfan ansari ने बोला है, यहाँ की जनता उससे दो दो हाथ करने के मूड में है। नारी शक्ति दो कदम आगे बढ़ के सबक सिखा देगी। irfan ansari समझते क्या हैं? जिस तरीके से एक मातृशक्ति का, एक नारी शक्ति का अपमान किया है उन्होंने, और खासकर यहाँ की माटी के लाल स्वर्गीय दुर्गा सोरेन जी की वो धर्म पत्नी थी, ऐसा बेतुका बयान देना, बोलना, कांग्रेस पार्टी को तो तुरंत कार्रवाई करना चाहिए था। ये कांग्रेस पार्टी आज तक मौन है, मुझे आश्चर्य लग रहा है।
वो तो बचाव कर रही है,
देखिए, यही कांग्रेस पार्टी का चरित्र है। इतना भद्दा और इतना भौड़ा बयान देने के बावजूद भी irfan ansari पर कोई कार्रवाई नहीं करना, ऊपर से उस बड़े-बड़े नेता उसके पक्ष में खड़ा हो रहे हैं कांग्रेस के, यह अशोभनीय है।
लेकिन उन्होंने उन्होंने तो माफ़ी मांग भी ली है। उन्होंने कहा कि मेरे माने व्यक्ति विशेष पर नहीं मैंने टिप्पणी की है।
देखिए, ये ड्रामाबाज आदमी है। आप पूरा उस व्यक्ति का एक राजनीतिक पीरियड उठाकर देख लीजिए, irfan ansari का एक उच्च कोटि का कलाकार है वो आदमी। राजनीति में जिस तरीके से वो आदमी कलाकारी करते हुए आ रहा है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। कैसे कैसे वो ढोंग रचते रहते हैं, क्या क्या करते रहते हैं, कब कहाँ घुस जाएंगे, किस मंदिर में चले जाएंगे, कहीं पर जन्माष्टमी में बिना बुलाए चले जाएंगे। ड्रामा करने तो कोई उनसे सीखे। तो ये भी उसी का एक पार्ट है और जनता उनको माफ़ नहीं करने वाली है। खासकर यहाँ की नारी शक्ति तो एकदम नहीं माफ़ करने के मूड में है।
तो ये थे अविनेश कुमार जी जिन्होंने अपने बातों को रखा है और जिस तरह से JMM ने आरोप लगाया है तो इस आरोप को भी जो है ये सिरे से खारिज कर रहे हैं। वो irfan ansari के बयान पर भी इन्होंने एक कड़ा संदेश देने का काम किया है। रांची से GN bharat के लिए मोहन कुमार।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।